Dosto aap mein se bhout saare logo ka ye puchna hai ki jab hum Dream11 application में टीम बनाते हैं और हम अपनी टीम में किसी substitute player को लेते हैं, मगर जैसे ही match suru hota hai तो हमारा जो substitute player है वो बदल जाता है। तो आखिर ऐसा होता क्यों है और इसके पीछे क्या कारण है, ये मैं आपको इस वीडियो में लाइव प्रैक्टिकल करके समझाने वाला हूं। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विजय और आप देख रहे हैं Techno nawalgarh चैनल। आइए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी Dream11 application में टीम बनाते हैं और आप अपनी टीम में किसी impact player यानी कि किसी substitute player को लेते हैं, मगर जैसे ही match live होता है, शुरू होता है, तो वैसे ही आपका जो substitute player है वो चेंज हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? तो देखिए दोस्तों, ऐसा होता है कि जब आप टीम बनाते हैं तो टीम बनाने के बाद में आप ज़रूर से बैकअप ऐड करते होंगे। इसी कारण से दोस्तों आपका जो substitute player है वो बैकअप प्लेयर के साथ में रिप्लेस हो जाता है। तो अगर आप नहीं चाहते हैं कि आपका जो substitute player वो बदले match suru Hone ke baad में भी, तो आपको क्या करना चाहिए ये मैं आपको प्रैक्टिकली डेमो के साथ में इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। मगर थोड़ा सा हमें इंतज़ार करना होगा शाम के 7 बजने का, क्योंकि शाम को 7 बजे के बाद में टीम अनाउंस हो जाती है और प्रैक्टिकल डेमो दिखाने के लिए आपको थोड़ा सा और आसानी हो जाती है।
तो दोस्तों शाम के बज गए हैं 7 और जो टीम की अनाउंसमेंट है वो भी हो चुकी है। और अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको प्रैक्टिकल डेमो के साथ में ये बताने वाला हूँ कि जब हम किसी substitute player को अपने टीम में ऐड करते हैं तो जैसे ही match स्टार्ट होता है तो हमारा जो substitute player है वो बदल क्यों जाता है, यानी कि चेंज क्यों हो जाता है। तो ये समझने के लिए यहाँ पर मैंने दो टीम बना करके रखी हुई है। अब देखिए सबसे पहले जो टीम है जो कि है टीम 1, इसकी जो प्लेइंग 11 है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने substitute player को लिया है ईशांत शर्मा का। तो सबसे पहले गलती क्या करते हैं बहुत सारे लोग कि वो substitute player को अपनी प्लेइंग 11 में ऐड कर लेते हैं, जैसे कि मैंने ईशांत शर्मा को ऐड कर लिया है। इसके बाद में वो जाते हैं बैकअप में और बैकअप में जाने के बाद में वो बैकअप में खिलाड़ी को ऐड कर लेते हैं और बैकअप को कर देते हैं सेव। अब दोस्तों यहाँ पे जो टीम 1 की जो प्लेइंग 11 है, जैसे ही match स्टार्ट होगा तो ईशांत शर्मा जो है वो रिप्लेस हो जाएगा ऋषभ पंत के साथ में। और यहाँ पे जैसे ही match स्टार्ट होगा, लाइव होगा, तो मैं इसका जो स्क्रीनशॉट है वो भी आपको दिखा दूंगा। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे जो बहुत सारे लोग गलती करते हैं वो यही गलती है कि उनका जो substitute player है वो बदल जाता है। बदल इसलिए जाता है क्योंकि आप बैकअप ऐड कर लेते हैं। सो I hope कि दोस्तों अब आपको पता लग गया होगा कि जब आप किसी substitute player को अपनी टीम में ऐड करते हैं तो match स्टार्ट होने के बाद में वो क्यों बदल जाता है। और अब दोस्तों इसके बाद में मैं आपको ये डेमो के साथ में दिखाने वाला हूं कि जब आप अपने प्लेइंग 11 में किसी substitute player को लेते हैं तो आपको उसे कैसे लेना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे मेरी ये है टीम 2, जिसके अंदर मेरी जो प्लेइंग 11 है वो आप देख सकते हैं। और इस प्लेइंग 11 में भी मैंने ईशांत शर्मा यानी कि substitute player impact player को ले रखा है। और अब दोस्तों यहाँ पे जो टीम 2 है उसके अंदर मैं बैकअप ऐड नहीं करूँगा और जब ईशांत शर्मा खेलेंगे तो उसके जो पॉइंट बनेंगे वो मेरी टीम में ऐड हो जाएंगे, क्योंकि Dream11 application का ये रूल है कि जो भी खिलाड़ी आपके प्लेइंग 11 में होता है बस उसी के पॉइंट आपको मिलते हैं। हालांकि दोस्तों माई 11 सर्कल एप्लीकेशन का जो रूल है वो अलग है, उसके रिगार्डिंग भी जल्द आपको वीडियो मिलने वाली है, मगर Dream11 में तो ऐसा ही होता है और आगे का मुझे पता नहीं है, क्योंकि अभी के टाइम पे Dream11 application का ये क्लियरली रूल मेंशन है कि आपके प्लेइंग 11 में जो भी खिलाड़ी ऐड होगा बस उसी के पॉइंट आपको मिलने वाले हैं। तो मेक श्योर दोस्तों अगर आप अपने substitute player को चेंज नहीं करना चाहते हैं तो आपको substitute player को अपनी प्लेइंग 11 में ऐड करना है और उसकी जगह आपको कोई भी बैकअप ऐड नहीं करना है। जैसे कि मैंने टीम 2 में कोई भी बैकअप ऐड नहीं किया है, तो इसके बाद में आपकी टीम का जो भी substitute player है वो चेंज नहीं होगा। तो I hope कि दोस्तों अब आपके सारे डाउट क्लियर हो चुके होंगे कि आपको substitute player को कैसे लेना है ताकि आपका जो substitute player है वो बदले ना और जो substitute player के पॉइंट है वो आपकी प्लेइंग 11 में ऐड हो जाए। दोनों ही डेमो यहाँ पे मैंने आपको लाइव दिखा दिया है और जैसे ही मैच स्टार्ट होगा तो लाइव यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी मैं अटैच कर दूंगा। आशा करता हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो पे लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिएगा और साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सेट करना ना भूलें।